हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? अगर आपके पास बच्चों के लिए बनाने के लिए कुछ भी नहीं है टिफिन में तो ये वाली recipe बनाइए और जो काफ़ी टेस्ट लगेगी आपके बच्चों को और काफ़ी पसंद भी आएगी। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। यहाँ पर मैंने दो आलू लिए हैं, एक मैंने टमाटर काटा है, एक मैंने प्याज काटा है और एक मैंने छोटी हरी मिर्च काटी है। आलू को मैंने कद्दूकस कर लिया है और यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई रख ली है जिसमें मैंने डाला है देसी घी एक बड़ा चम्मच। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच जीरा। इसे हम हल्का सुनहरी होने तक भूनेंगे। दोस्तों एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिए, ये झटपट बनकर तैयार हो जाती है, कोई झंझट नहीं है इसमें। यहाँ पर मैं डाल देती हूँ एक कटा हुआ प्याज जो मैंने लंबा काटा है। आप बारीक भी काट सकते हैं, लेकिन मैंने लंबा इसलिए काटा है क्योंकि इसे मैं हल्का ही भूनूंगी, ज़्यादा इसे भूनूंगी नहीं, ताकि प्याज अलग से दिखाई दे। यहाँ पर मैं डाल देती हूँ इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर। इसे भी हम हल्का भून लेते हैं। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि किस किस ने ये recipe बनाई है। यहाँ पर मैं डाल देती हूँ कटा हुआ टमाटर और हरी मिर्च। इसे भी हम सॉफ्ट होने तक भून लेंगे। यहाँ पर मैं हल्दी पाउडर डाल देती हूँ, थोड़ा नमक स्वाद अनुसार। इसे भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि इसका कच्चापन भी निकल जाए। यहाँ पर मैंने गरम मसाला भी इसमें डाल दिया है ताकि टेस्ट अच्छा आए। और अभी हम डाल देते हैं अपने कद्दूकस किए हुए आलू। इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। एक बात का खास ध्यान रखिएगा, अगर आपकी लोहे की कढ़ाई है तो ये ध्यान रखिएगा कि इसमें नीचे आलू चिपके ना, क्योंकि इसमें आलू नीचे चिपक जाएंगे और फिर वे जल जाएंगे। इसे हमें लगातार घुमाते रहना चाहिए। इसमें मैं थोड़ा पानी डाल दूंगी ताकि आलू सॉफ्ट हो जाएं जल्दी से और नीचे ना लगे। अगर आपके पास नॉन स्टिक पैन या कढ़ाई है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें नीचे नहीं लगेगा। यहाँ पर ये देखिए, मैंने थोड़ी सी देर पकाया है, सिर्फ दो मिनट, उसमें ही ये सॉफ्ट हो गया है और ये अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। ये बड़ी जल्दी बनकर तैयार होता है। ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा कि अगर टाइम नहीं है आपके पास तो आप फटाफट इसे बना सकते हैं। यहाँ पर मैं सेक रही हूँ पराठा, क्योंकि मुझे बच्चों को लंच में देना है पराठा। और ये जो मैंने recipe बनाई है ये ये बच्चे पराठे के साथ खाएंगे तो काफ़ी टेस्टी लगेगा। तो दोस्तों मेरे बच्चों को तो ये recipe काफ़ी ज़्यादा पसंद आई है और काफ़ी टेस्टी भी लगी है। और आप चाहें तो आप भी अपने बच्चों को लंच में दे सकते हैं ये बनाकर, क्योंकि बच्चों को रोज़ रोज़ कुछ ना कुछ अलग अलग देना पड़ता है, तो इसी वजह से प्रॉब्लम होती है कि क्या बनाए क्या ना बनाए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।